नमस्कार दोस्तों, Sadhna kitchen Bihari चैनल में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। तो आज की रेसिपी है बहुत ज़्यादा खास दोस्तों, जो आप लोग इसको बनाना बिल्कुल मत भूलिएगा और इसको ज़रूर बनाइएगा। गर्मी में अगर एनर्जी कम हो जाए, थकान ज़्यादा हो महसूस, तो इस तरह से एक गिलास सुबह पीजिएगा तो बहुत सारे फ़ायदे मिलेंगे दोस्तों। ये है milkshake, badam milk shek है, जो बादाम और मिल्क दोनों में बहुत सारे विटामिन पाए जाते हैं। बादाम में विटामिन ई पाया जाता है और दूध से हड्डियों में जान आती है, मजबूती आती है दोस्तों। और बादाम से दिमाग तेज होने के साथ साथ इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है, इम्यूनिटी भी इम्यूनिटी को बढ़ाती है बादाम। तो इस रेसिपी को पीने से आपको पूरे गर्मी ताकत मिलने वाली है। बच्चे से बूढ़े तक, जवान तक सभी को फ़ायदेमंद रेसिपी है दोस्तों। तो चलिए मैं चलती हूँ अब इसको बनाने। इसके लिए लेना है 16 से 17 बादाम है, पानी में डाल करके रात भर के लिए मैं छोड़ी थी। सुबह मैं इसको छिलका उतार ले रही हूँ। अब इसी से बनेगा और इसमें क्या-क्या Ingredients पड़ेगा आप लोग वीडियो पे बने रहिएगा और वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा। पहले बादाम को पूरी तरह से छील लेना है दोस्तों, तो आगे चल के सारा प्रोसेस बताऊंगी, आप लोग ध्यान से देखते जाइए। तो देखिए बादाम का छिलका उतर गया है। अब इसको लेना है छोटा वाला ग्राइंडर जार में। अब इसको पहले हल्का ग्राइंड कर लेने के बाद में फिर इसको दूध के साथ पीसकर स्मूथ बनाना होगा। तो देखिए इस तरह से थोड़ा दरदरा हुआ है। तो इस तरह से अगर डालिएगा तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है, पीने में मज़ा नहीं आएगा, इसलिए हल्का दूध डाल के इसको स्मूथ पेस्ट तैयार करना है दोस्तों। बादाम को बिल्कुल स्मूथ बनाना होगा पीस करके इस तरह से। तो देखिए इसी तरह से बादाम को तैयार कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों अब इसके लिए लेना है कढ़ाई। कढ़ाई में थोड़ा सा डाल देना है पानी। पानी में भाप निकल जाएगा, इससे कढ़ाई में दूध चिपकने नहीं देगा। इस तरीका को फॉलो कीजिएगा। अब इसमें डाल देना है 1 लीटर दूध। गाय का दूध है, आपको कोई भी दूध पसंद हो ले सकते हैं। पैकेट वाला भी दूध चलेगा, भैंस का भी दूध चलेगा इसमें, लेकिन मैं गाय के ले रही हूँ। और बिना छाल ही बिना मलाई वाला दूध लीजिएगा, एकदम क्लियर दूध लेना चाहिए। पहले इसको बॉयल आने तक पकाना है। चैनल पे नए होंगे दोस्तों तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे रोज़ का नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुंचे। तो देखिए दोस्तों इसमें अब डालना है 60 एम एल का कप है, तो इसी से एक कप मैं चीनी डाल रही हूँ, यानी 50 ग्राम से थोड़ा ज़्यादा 60 ग्राम चीनी है 1 लीटर दूध में।
इससे कम मीठा पसंद होगा तो आप 50 ग्राम ही ले सकते हैं। चीनी घुल जाएगा, बढ़िया से पक जाएगा एक से दो मिनट, तब डाल देना है पीसी हुई बादाम। अब बादाम डालने के बाद में दोस्तों पाँच मिनट तक पकाना होगा। बादाम बढ़िया से पक जाएगा, तब इसमें थिकनेस के लिए और एक सामान पड़ेगा दोस्तों, जो आपको बहुत गाढ़ा गाढ़ा बनेगा और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनेगा। इसके लिए वीडियो पे बने रहिए। बादाम को पका लेना है बढ़िया से। अब लेना है ठंडा दूध थोड़ा सा एक बाउल में। अब इसमें डालना है वनीला फ्लेवर का custard powder. वनीला फ्लेवर का custard powder है। अगर आपको ऐसे नॉर्मल कस्टर्ड होगा पाउडर तो इलायची का फ्लेवर बना सकते हैं, लेकिन वनीला फ्लेवर है इसमें तो मैं इसके साथ इलायची का फ्लेवर नहीं बनाऊंगी, ये वनीला फ्लेवर का ही बनेगा। इसको पहले घोल लेना है। गरम दूध ना लीजिएगा, बिल्कुल ठंडा दूध दूध लेना है। ठंडा दूध में बढ़िया से घोल कर तैयार हो जाता है कस्टर्ड, और अगर गरम लीजिएगा तो गांठ गुठली पड़ जाएगा। अब इसमें देखिए दोस्तों, पाँच मिनट जब बादाम पक गया तब मैं डाल रही हूँ। फ्लेम को धीमी आंच पे करके और कस्टर्ड घोल को डालना होगा, जिससे गांठ गुठली ना बने और बढ़िया से घुल मिल करके पक करके गाढ़ा थिकनेस तैयार हो जाए। तो देखिए अब इसको कस्टर्ड घोल को डाल करके धीरे धीरे चलाना है और दूध को शुरू से लास्ट तक कंटिन्यू चलाइएगा दोस्तों। जब बादाम पके या चीनी पके या कस्टर्ड पके, सारा प्रोसेस में कंटिन्यू चलाते ही रहना है, जिससे ऊपर का मतलब कोई गांठ गुठली छाली मलाई कुछ ना पड़े, परत ना बैठे, इसलिए इस तरह से इसे पकाते जाना है। कस्टर्ड डालने के बाद भी पाँच मिनट पकाना होगा। बादाम डालने के बाद पाँच मिनट पका और कस्टर्ड डालने के बाद भी पाँच मिनट पकना चाहिए। अब इसमें थोड़ा सा डाल देना है दोस्तों, फ्लेवर हो या थोड़ा डिजाइन हो, इसके लिए केसर। Kesar dhagi नहीं होगा आप लोग के पास तो स्किप भी कर सकते हैं, हमारे पास था तो मैं डाल रही हूँ। केसर से थोड़ा स्वाद बढ़िया आता है और लुक भी, डिजाइन भी सब बढ़िया बन जाता है। अब इसमें डाल देना है छोटा पीसेज में काट करके बादाम। badam milk shek है दोस्तों, तो इसमें काजू कुजू डालने का कोई ज़रूरत नहीं है। मैं तो बना रही हूँ ऐसे जैसे सिर्फ बादाम और दूध से बने, तो इसी को बोला जाता है badam milk shek. इसमें मैं dry fruit भी ऊपर से बादाम वाला ही कर की हूँ, छोटा छोटा पीसेज काट करके। अब देखिए दोस्तों बढ़िया सा पक गया। इसको ठंडा होने के लिए पंखा के हवा के पास कुछ देर छोड़ना है, पाँच मिनट चार मिनट।
फिर फ्रिज में डाल दीजिएगा पाँच मिनट के लिए। कुल टोटल दस मिनट के बाद बिल्कुल चिल्ड करके मैं लाई हूँ इसको, बिल्कुल ठंडा हो गया है एकदम। पीने के बाद मन को तरोताज़ा कर देगा दोस्तों और बहुत ज़्यादा मतलब एनर्जी तो आएगा ही आएगा, लेकिन एकदम ताजगी आ जाएगा इसको पीते पीते। तो इसको फ्रिज में ज़रूर रखिएगा और दस मिनट कुल टोटल मिलाकर टाइम हुआ है बाहर निकालते हुए। अब इस तरह से सर्व कीजिए, ऊपर से फिर थोड़ा सा बादाम लगा दीजिए। ये बहुत मज़ेदार और बनाना इजी ये milkshake को है। तो इस milkshake मतलब badam milk shek आप पूरे घर में अगर बच्चे को भी देंगे या पूरे घर परिवार को एक एक गिलास देंगे सुबह के टाइम में तो बहुत ज़्यादा ताकत मिलेगा और हड्डियों में मजबूती भी रहेगी, आपको एनर्जी से भरपूर रखेगा दोस्तों, इम्यूनिटी को बूस्ट भी करेगा। तो ऐसी ऐसी रेसिपी देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद कर रही हूँ दोस्तों। वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा और इंस्टाग्राम फेसबुक पेज पे, फेसबुक प्रोफाइल पे वीडियो देखते होंगे तो फॉलो कीजिएगा, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।